हेलो, स्वागत है आपका Free GK के चैनल पे। मेरा नाम है किरण भावर। आज के इस वीडियो में हम 2023 के 50 महत्वपूर्ण Current Affairs कवर करेंगे, जो आपके आने वाले सभी एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। वीडियो को ध्यान से देखिएगा, सारे क्वेश्चन सिलेक्टेड हैं, एग्जाम में 100% पूछे जाएंगे। लास्ट में क्वेश्चन भी पूछा है मैंने आप सभी लोगों से, जिसका आंसर आपको कमेंट करना है। शुरू करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2023 में 146 देशों की सूची में भारत को कौन सा स्थान मिला है? उत्तर क्या होगा यहाँ पर? ऑप्शन सी वाला, 127वां स्थान मिला है भारत देश को। नेक्स्ट क्वेश्चन, बॉम्बे हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया? उत्तर होगा ऑप्शन बी वाला, देवेंद्र कुमार उपाध्याय। देवेंद्र कुमार उपाध्याय को हाल ही में बॉम्बे हाईकोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का कौन सा रिजर्व सातवां टाइगर रिजर्व होगा? कौन सा होगा? वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व। याद रखिएगा, important question. Veerangana Durgavati tiger reserve जो है यह मध्य प्रदेश का सातवां टाइगर रिजर्व होगा। नेक्स्ट है, भारत ने हाल ही में किस देश को आईएनएस कृपाण उपहार में दिया है? किसे दिया है? वियतनाम को। वियतनाम को हाल ही में हमारे भारत देश ने आईएनएस, आईएनएस कृपाण उपहार में दिया है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सेमीकंडक्टर इकोसिस्टम के संयुक्त विकास के लिए भारत ने किस देश के साथ समझौता किया है? किस देश के साथ? जापान के साथ। सेमीकंडक्टर इकोसिस्टम के संयुक्त विकास के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, 21 जून 2023 को दुनिया भर में कौन सा अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया? कौन सा मनाया गया है? नोवा। नोवा अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया 21 जून 2023 को दुनिया भर में। नेक्स्ट है, किसे हाल ही में जर्मन शांति पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया? किसे किया गया है? नाम याद रखिएगा, सलमान रुश्दी। सलमान रुश्दी को हाल ही में जर्मन शांति पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया। अगला सवाल, किस टेनिस खिलाड़ी ने फ्रेंच ओपन 2023 में पुरुष एकल का खिताब जीता है? किसने जीता है? नोवाक जोकोविच ने जीता है। ध्यान दीजिएगा, फ्रेंच ओपन 2023 का। Australian Open, French Open, Wimbledon Open और यूएस ओपन, ये सभी चारों अलग-अलग होते हैं। ये चारों एक्चुअली ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिताएं हैं, तो आपको सब में याद रखना होगा क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन 100% एग्जाम में पूछे जाते हैं। वैसे मैं वीडियोस अलग से बनाती हूँ उसके ऊपर, आप चाहो तो देख सकते हैं। प्लेलिस्ट है Latest current affair, वहाँ पर आपको ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट से जुड़े हुए क्वेश्चंस देखने के लिए मिलेंगे। अलग-अलग से वीडियोस बना रखी है मैंने। नेक्स्ट है, विश्व मौसम विज्ञान संगठन डब्ल्यू एम ओ की प्रथम महिला महासचिव कौन बनी है? उत्तर ऑप्शन बी वाला, सेलेस्टे साउलो। सेलेस्टे साउलो बनी है विश्व मौसम विज्ञान संगठन की प्रथम महिला महासचिव। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेरी माटी मेरा देश अभियान किस मंत्रालय की एक पहल है?
उत्तर ऑप्शन बी वाला, ग्रामीण विकास मंत्रालय। ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा यह अभियान चलाया गया है, मेरी माटी मेरा देश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने जेलों का नाम बदलकर सुधार गृह किया है? उत्तर होगा ऑप्शन डी वाला, उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं अभी योगी आदित्यनाथ। इन्होंने जेलों का नाम बदल दिया है, अब सुधार गृह नाम से जेलों को जाना जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा राज्य भारत का पहला पूर्ण ई शासित राज्य बना है? उत्तर है ऑप्शन डी वाला, केरल। केरल राज्य जो है यह भारत का पहला पूर्ण ई शासित राज्य बन गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, कितने वर्षों के बाद भारत में मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता का आयोजन किया जाएगा? उत्तर है यहाँ पर ऑप्शन ए वाला, 27 वर्षों के बाद किया जाएगा भारत देश में 2023 में। और यह कौन सा संस्करण होगा? इकहत्तरवा, इकहत्तरवा। नेक्स्ट है, अरब सागर में उठे बिपरजॉय साइक्लोन का नाम किस देश द्वारा रखा गया है? उत्तर है ऑप्शन ए वाला, बांग्लादेश। बांग्लादेश ने अरब सागर में उठे बिपरजॉय साइक्लोन का नाम दिया है। ये जो साइक्लोन उठा था इसका नाम बिपरजॉय किसने रखा है? बांग्लादेश ने। बहुत सारे देश होते हैं जो अपनी तरफ से नाम रखने की कोशिश करते हैं, लिस्ट पहुंचती है वहाँ पर और उस लिस्ट में से किसी एक नाम को सिलेक्ट किया जाता है और उसी से जुड़े हुए क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट है, आईपीएल 2023 का खिताब किसने जीता? उत्तर ऑप्शन डी वाला, चेन्नई सुपर किंग्स ने जीता है आईपीएल 2023 का खिताब। नेक्स्ट, किस केंद्रीय मंत्री ने रियल टाइम निगरानी के लिए विमानन सुरक्षा नियंत्रण प्रणाली का उद्घाटन किया? किसने किया है? अमित शाह। अमित शाह देश के केंद्रीय मंत्री हैं। इन्होंने रियल टाइम निगरानी के लिए विमानन सुरक्षा नियंत्रण प्रणाली का उद्घाटन किया। अगला सवाल, हाल ही में केंद्र सरकार ने किरेन रिजिजू के स्थान पर किसे भारत का नया कानून मंत्री बनाया है? उत्तर ऑप्शन बी वाला, अर्जुन राम मेघवाल। अर्जुन राम मेघवाल बने हैं नए नए बने हैं भारत देश के कानून मंत्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2023 के 180 देशों में भारत को कौन सा स्थान मिला है? भारत देश आया है एक सौ इकसठवें नंबर पर। Next question, Filmfare awards 2023 में किसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला है? उत्तर ऑप्शन बी वाला, राजकुमार राव। राजकुमार राव को फिल्म फेयर अवार्ड्स 2023 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस प्रेस ने रूस यूक्रेन युद्ध की अंतर्राष्ट्रीय रिपोर्टिंग के लिए प्रतिष्ठित पुलित्जर पुरस्कार 2023 जीता है? उत्तर ऑप्शन बी वाला, न्यूयॉर्क टाइम्स ने जीता है।
नेक्स्ट है, कहाँ हाल ही में उड़ने वाली छिपकली की नई प्रजाति मिली है? कहाँ पर मिली है? मिजोरम में मिली है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौरमंडल के दूसरे सबसे बड़े ग्रह शनि के पास 62 नए उपग्रहों की खोज हुई है। अब शनि के पास कुल कितने उपग्रह हो गए हैं? याद रखिएगा 145, 145 उपग्रह हो चुके हैं शनि के पास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके द्वारा हाल ही में पोषण भी पढ़ाई भी नामक एक अभियान का शुभारंभ किया गया? उत्तर है ऑप्शन सी वाला स्मृति ईरानी। स्मृति ईरानी के द्वारा हाल ही में पोषण भी पढ़ाई भी नामक एक अभियान शुरू किया गया है। नेक्स्ट है, 22 अप्रैल को किस थीम के साथ विश्व पृथ्वी दिवस मनाया गया? उत्तर है ऑप्शन ए वाला हमारे ग्रह में निवेश करें। हमारे ग्रह में निवेश करें इस थीम के साथ 22 अप्रैल को विश्व पृथ्वी दिवस मनाया गया। अगला सवाल देखिएगा, एशियाई कबड्डी चैंपियनशिप 2023 का खिताब किस देश ने जीता? किसने जीता? हमारे भारत देश ने जीता है एशियाई कबड्डी चैंपियनशिप 2023 का खिताब। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा देश 2023 में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की मेजबानी कर रहा है? कौन सा देश कर रहा है? हमारा भारत देश मेजबानी कर रहा है जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की। नेक्स्ट है, हिंदुस्तान यूनिलीवर के नए एमडी और सीईओ के रूप में किसे चुना गया है? उत्तर है ऑप्शन ए वाला रोहित जावा। रोहित जावा को हाल ही में हिंदुस्तान यूनिलीवर के नया एमडी और सीईओ चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, इंडोनेशिया बैडमिंटन ओपन के डबल्स का खिताब किस जोड़ी ने जीता है? उत्तर है ऑप्शन ए वाला सात्विक और चिराग। सात्विक और चिराग दोनों ने इंडोनेशिया बैडमिंटन ओपन्स के डबल्स का खिताब जीता। नेक्स्ट है, गोरखपुर स्थित गीता प्रेस के 100 साल पूरे होने पर इसे किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया? उत्तर होगा ऑप्शन सी वाला गांधी शांति पुरस्कार। गांधी शांति पुरस्कार से गोरखपुर स्थित गीता प्रेस के 100 साल पूरे होने पर सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व बैंक के चौदहवें अध्यक्ष के रूप में किसने पदभार ग्रहण किया है? किसने किया है? उत्तर होगा ऑप्शन ए वाला अजय बंगा। अजय बंगा ने विश्व बैंक के चौदहवें अध्यक्ष के रूप में पदभार ग्रहण किया। नेक्स्ट है, दुनिया के 10 सबसे अमीर शहरों की सूची में कौन टॉप पर है? शीर्ष पर कौन है? न्यूयॉर्क है, दुनिया के 10 सबसे अमीर शहरों की सूची में। नेक्स्ट है, बजट अपनाने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? वह है केरल। केरल राज्य बजट अपनाने वाला देश का पहला राज्य। नेक्स्ट क्वेश्चन, 7 अप्रैल को किस थीम के साथ विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया गया? उत्तर है ऑप्शन बी वाला health for all. Health for all इस थीम के साथ 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया गया।
नेक्स्ट है, Wisden cricketers of the year चुने जाने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर कौन है? उत्तर ऑप्शन सी वाला हरमनप्रीत कौर। हरमनप्रीत कौर को Wisden cricketers of the year के लिए चुना गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन के तहत कितने करोड़ रुपए की परियोजनाओं को मंजूरी दी गई? उत्तर है यहाँ पर ऑप्शन बी वाला 638 करोड़। 638 करोड़ रुपए की मंजूरी दी गई है राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस केंद्रीय मंत्री ने नई दिल्ली में युवा पोर्टल लॉन्च किया है? किस केंद्रीय मंत्री ने लॉन्च किया है? विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्री हैं डॉक्टर जितेंद्र सिंह। इन्होंने युवा पोर्टल को लॉन्च किया है। कहाँ? नई दिल्ली में। विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्री कौन है अभी? डॉक्टर जितेंद्र सिंह। आगे बढ़ते हैं। एप्पल कंपनी ने भारत के, भारत में पहला अपना स्टोर किस शहर में लॉन्च किया? किस शहर में? मुंबई में। ध्यान दीजिएगा, एप्पल कंपनी ने भारत में अपना पहला स्टोर मुंबई शहर में लॉन्च किया है। नेक्स्ट है, अज्ञात शवों की पहचान के लिए डीएनए डेटाबेस तैयार करने वाला पहला राज्य कौन सा है? उत्तर ऑप्शन सी वाला हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश जो राज्य है वहाँ पर अज्ञात शवों की पहचान के लिए डीएनए डेटाबेस तैयार किया जाएगा और ऐसा करने वाला पहला राज्य है। नेक्स्ट है, नाटो का इकतीसवां सदस्य कौन है? बताइए कौन सा है? फिनलैंड। फिनलैंड है नाटो का इकतीसवां सदस्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की अध्यक्षता में जी ट्वेंटी वर्किंग ग्रुप की सौवीं बैठक का आयोजन कहाँ किया गया? कहाँ पर किया गया? वाराणसी में। देखिए हाल ही में मैंने जी ट्वेंटी से रिलेटेड वीडियो बनाई है, क्योंकि अभी 2023 में, पूरे 2023 में आपको जी ट्वेंटी से रिलेटेड कुछ ना कुछ कंटेंट्स देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि इसकी अध्यक्षता अभी किसको मिली है? भारत देश को मिली है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने हाल ही में महात्मा ज्योतिबा फुले की जयंती को सार्वजनिक अवकाश के रूप में घोषित किया है? उत्तर होगा ऑप्शन डी वाला राजस्थान। राजस्थान सरकार ने हाल ही में महात्मा ज्योतिबा फुले की जयंती को सार्वजनिक अवकाश के रूप में घोषित किया। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में जारी हुई 2023 की वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट में भारत को कौन सा स्थान मिला है? भारत आए 126वें नंबर पर। वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट के अनुसार भारत 126वें नंबर पर। नेक्स्ट है, चंद्रयान थ्री मिशन लॉन्च कर दिया गया है। मिशन के प्रोजेक्ट डायरेक्टर कौन है? कौन है? पी वीर मुथुवेल है। याद रखिएगा, पी वीर मुथुवेल है चंद्रयान थ्री मिशन के प्रोजेक्ट डायरेक्टर। चंद्रयान थ्री से रिलेटेड भी मैंने अलग से वीडियो बनाई है और एक और वीडियो बनाई है जिसमें चंद्रयान वन, टू और थ्री तीनों से जुड़े हुए क्वेश्चंस कवर किए हैं। नेक्स्ट है, भारतीय तटरक्षक बल के पच्चीसवें महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? उत्तर होगा यहाँ पर ऑप्शन डी वाला राकेश पाल। राकेश पाल को भारतीय तटरक्षक बल के पच्चीसवें महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया।
नेक्स्ट है हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 के अनुसार भारतीय पासपोर्ट की रैंक क्या है? भारत आया है अस्सीवें नंबर पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय रक्षा प्रदर्शनी 2023 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? इसका आयोजन किया जाएगा दक्षिण कोरिया में। अंतर्राष्ट्रीय रक्षा प्रदर्शनी 2023 का आयोजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विंबलडन ग्रैंड स्लैम जीतने वाली पहली गैर वरीयता प्राप्त महिला खिलाड़ी कौन बनी है? Very important question. Answer option A वाला, मार्केटा वोंड्रोसोवा। ये बनी है पहली गैर वरीयता प्राप्त महिला खिलाड़ी विंबलडन ग्रैंड स्लैम जीतने वाली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विंबलडन ग्रैंड स्लैम 2023 का मेंस टाइटल किस खिलाड़ी ने जीता है? यह जीता है कार्लोस अल्काराज ने। नोवाक जोकोविच को हराकर जीता है कार्लोस अल्काराज ने। ये क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत किस देश के साथ सैन्य अभ्यास नोमेडिक एलिफेंट 2023 में भाग ले रहा है? किस देश के साथ? मंगोलिया के साथ, है ना, याद रखिएगा। भारत और मंगोलिया दोनों साथ में सैन्य अभ्यास कर रहे हैं जिसका नाम है नोमेडिक एलिफेंट 2023 में अभ्यास कर रहे हैं। नेक्स्ट है, राज्यसभा के नए उपाध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? किसे चुना गया है? याद रखिएगा ऑप्शन डी सही होगा, एस फांगनोन कोन्याक। ये हाल ही में राज्यसभा के नए उपाध्यक्ष बने हैं। क्या नाम है इनका? एस फांगनोन कोन्याक। चलिए आज की वीडियो में इतना ही। 50 महत्वपूर्ण प्रश्न हमने कवर किए हैं। लास्ट में क्वेश्चन पूछा है मैंने आप सभी लोगों से, जिसका आंसर अभी आपको कमेंट करना है। क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय शतरंज दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय शतरंज दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? कमेंट ज़रूर करिएगा। चलिए आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर पसंद आई है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करना, बेल नोटिफिकेशन आइकन पे ऑल प्रेस ज़रूर कर देना। जब भी हम एक न्यू वीडियो अपलोड करेंगे तो एक नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएगा। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू।